ये दोस्तों आप सभी के लिए बात कर रहे हैं मैच नंबर 20 की। दोस्तों ये जो मैच है वो खेला जाएगा दिल्ली कैपिटल वर्सेस मुंबई इंडियन के बीच। दोस्तों दोनों ही टीम कह सके इस साल के सबसे थर्ड क्लास टीम में नजर आ रही है और दोनों ही थर्ड क्लास टीमों का मैच अगर है तो कुछ ना कुछ होता है, क्योंकि जब जब दो कमजोर लोग आपस में लड़ते हैं तो तूफान आता है, या दो दो पावरफुल आपस में लड़ते हैं तो जबरदस्त हो। वैसा ही कुछ इस मुकाबले में होगा, क्योंकि ये मुकाबला कौन जीतेगा और जो भी जीतेगा वो बहुत कमाल के तरीके से जीतेगा। दोस्तों हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में कि ये मैच कौन जीतने के साथ साथ टॉस प्रेडिक्शन, पिच रिपोर्ट और आपको बताने वाले हैं कि इसकी प्लेइंग इलेवन क्या होने वाली है। इसके अलावा आपको ये चीज बताने वाले हैं कि कब आपको एंट्री लेना है, कब आपको जैकपॉट। दोस्तों अगर बात करें दोस्तों इस हिसाब से कि दोनों ही टीमों ने पंटरों को बर्बाद कर दिया, दोनों ही टीमों ने सब कुछ बर्बाद कर दिया, क्योंकि तीनों मैच खेले, तीनों ही मैचों में बर्बाद किया, चाहे मुंबई हो चाहे आपकी दिल्ली कैपिटल हो। कि जीत जीती है दिल्ली की अगर बात करें दोस्तों तो दिल्ली ने दो सौ बहत्तर रन बनवा दिए और मुंबई की बात करें तो दो सौ सतहत्तर रन बनवा दिए। तो ये पंटरों को कई तरह से सर्वनाश करने के लिए ये कह सकते हैं बुकी टीम है। अब बुकी टीम दोनों ही आमने सामने है, तो इस बार कौन जीतेगा इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना। दोस्तों अभी तक अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने का फायदा आपको ये मिलेगा दोस्तों कि आप हमसे बात कर सकते हैं, साथ में आपको आईपीएल के प्रत्येक मैच की प्रेडिक्शन फ्री में मिल रही है, कोई चार्जेस नहीं देना होता है। साथ में आपको ये चीज भी पता होती है कि ये कि आपको सेशन, टॉस और लंबी की जानकारी भी। तो अब बात कर लेते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट की कि वानखेड़े की पिच इस बार कैसी मदद करेगी। वानखेड़े की पिच हमेशा हाईएस्ट स्कोर के लिए जानी जाती है और ये मुंबई वालों की फेवरेट टीम है। अधिकतर प्ले चाहे वो किसी भी टीम का है इस ग्राउंड पर वो जरूर जरूर खेला है, वो उसका होम ग्राउंड होता है। दोस्तों अगर बात करें इस पिच के पिच रिपोर्ट के हिसाब से तो पिछला मैच आपने देखा होगा मुंबई ने बहुत शर्मनाक खेला था और इतना बुरा खेला था कि मात्र एक सौ छब्बीस रन बना पाए, जबकि उसमें सबसे टॉप क्लास बल्लेबाज वहां पर शामिल है। अब मुंबई की टीम है, इस बार सूर्य कुमार यादव वापसी कर रहे हैं और सूर्या तो सूर्या है दोस्तों कि हो सकता है मुंबई का सूर्य उदय करवा दे। पिच के हिसाब से पिछले आईपीएल सेशन में इस ग्राउंड पर सात मुकाबले खेले गए थे। सात मुकाबलों में से अगर देखें दोस्तों तो पांच बार फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम जीती थी, यानी कि हाईएस्ट स्कोरिंग बनाने वाली टीम यहाँ पर जीतने वाली है। आगे चेस होने के सबसे ज्यादा चांसेस है यहाँ पर, मतलब पांच बार चेस हुआ, दो बार ही डिफेंड हुआ है। डिफेंड अगर बात करें दोस्तों इस ग्राउंड का हाईएस्ट स्कोर जो है वो दो सौ अट्ठारह रन है। उसके बाद अगर लोवेस्ट स्कोर की बात करें तो वहां पर एक सौ सत्तावन। ये दोनों ही स्कोर मुंबई इंडियन ने बनाया, चाहे लोवेस्ट स्कोर है हाईएस्ट है। अगर हाईएस्ट चेस स्कोर की बात करें दोस्तों तो इस ग्राउंड पर दो सौ चौदह रन तक भी आसानी से चेस हुआ है। और अगर बात करें डिफेंड की कि कौन सा स्कोर डिफेंड हुआ है तो वो जो डिफेंड वाला स्कोर है वो भी दो सौ चौदह वाला है। यानी कि आप सोच रहे हैं कि यहाँ पर कोई टीम पहले बैटिंग कर कर एक सौ नब्बे, अस्सी या दो सौ पांच तक भी बना दे और वो आसानी से जीत जाए, तो अभी तक तो ऐसा कुछ पॉसिबल नहीं हुआ। यानी कि आप ये मान के चलिए कि कोई भी टॉस जीतकर अगर फील्डिंग लेता है और उसकी बैटिंग लाइनअप अच्छी है तो वो मैच ये आराम से जीतने वाला है। ये एक टिप्स आपको है कि मैच विनिंग की एक टिप्स है। अगर मुंबई अगर यहाँ पर पहले में बैटिंग करने आती है और पहले बॉलिंग करती है और बाद में बैटिंग करती है तो आसानी से वो मैच निकाल देगी, ये बात क्लियर है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों के हेड टू हेड मुकाबले की। वैसे तो आईपीएल 2007-8 से चलता आ रहा है और बहुत सारे मैच खेल चुके हैं, पर लास्ट 10 मुकाबलों की दोनों ही टीमों के बारे में हम बात करें। दिल्ली कैपिटल और मुंबई इंडियंस इस साल की सबसे खराब टीम अभी तक की दृष्टिकोण से नजर आ रही है। और दोनों ही खराब टीम की बात करें तो लास्ट दस मुकाबलों की बात करें तो लास्ट दस मुकाबलों में मुंबई इंडियन ने सात बार जीत हासिल की, वही तीन बार सिर्फ दिल्ली कैपिटल जीत पा रही है। इस दृष्टिकोण से दोनों ही टीमों में देखा जाए तो मुंबई इंडियन सबसे बेहतर टीम नजर आ रही है देखा जाए तो। वैसे अगर उसकी वीकनेस की बात करें कि मुंबई इंडियन की वीकनेस क्या है, तो मुंबई इंडियन की सबसे बड़ी वीकनेस है उसका मैनेजमेंट। मैनेजमेंट के हिसाब से पहले बात करें दोस्तों तो कि वो बॉलिंग अटैक सही तरीके से नहीं करा पा रहे। कभी बुमराह लास्ट में बॉलिंग करते हैं तो कभी स्टार्टिंग में बॉलिंग, तो ये सबसे बड़ी वीकनेस है। यहाँ पर नौजवान मफाना को बॉलिंग कराने पर वो सबसे महंगे नजर आ रहे हैं, क्योंकि दो सौ सतहत्तर रन बनाने में छियासठ रन अकेले ने चार ओवर में दिए थे, तो ये एक बहुत बड़ा रोल। भाई बात करें दिल्ली कैपिटल की तो दिल्ली कैपिटल में भी सेम चीजें हुई है दोस्तों। सेम चीज करें कि पिछले मुकाबले में चाहे नोकिया हो या ईशांत शर्मा हो या खलील हो, ये तीनों मीडियम पेसरों की जबरदस्त धुलाई हुई है। पिछले बुरी खबर है कि यहाँ पर कुलदीप यादव भी नहीं है और मुकेश यादव भी नहीं, मुकेश सिंह भी नहीं है, तो दोनों ही खिलाड़ी नहीं होने की वजह से टीम का बैलेंस बिगड़ा, क्योंकि पिछला मुकाबला मुकेश यादव और खलील नहीं जिताया था बॉलिंग के दम पर। बात करें यहाँ पर बैटिंग की तो बैटिंग में तो सिर्फ एक खिलाड़ी के भरोसे है, वो भी वार्नर। वार्नर रन बनाते हैं, उसके बाद टीम घर चली जाती है। वही मुंबई की बात करें तो रन थोड़े बहुत स्टार्टिंग में बनते हैं पर फिनिशिंग नहीं हो पा रही कि जी। मुंबई इंडियन की प्लेइंग इलेवन की, मुंबई इंडियन की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो दोस्तों कि मुंबई में सबसे पहले रोहित शर्मा, ईशान किशन के बाद आपको रोहित इस बार सूर्य कुमार यादव आ चुके हैं। सूर्य कुमार की वापसी हो चुकी है तो नवीनदीप बाहर होते जाएंगे। वही बात करें दूसरे नंबर पर आपको बैटिंग करते हैं वहां पर सूर्य कुमार के बाद यहाँ पर बैटिंग करने टिम डेविड को भेजा सकता है। उसके बाद हार्दिक पांड्या, हार्दिक पांड्या के बाद यहाँ पर अगर कोई और बैटिंग करने के लिए ब्रेविस को भी यहाँ पर ये शामिल कर सकते हैं। बॉलिंग अटैक पर अगर बात करें यहाँ पर पीयूष चावला स्पिन के तौर पर खिलाते हैं। पीयूष चावला के बाद यहाँ पर मफाना को ले रहे हैं और जसप्रीत बुमराह है। तो ये तीन बैटिंग ऑर्डर है और यहाँ पर इनकी तो बैटिंग के हिसाब से दिखने में बहुत बेहतर है, क्योंकि इस बार सूर्य कुमार की वापसी मतलब टीम के लिए प्लस में है। सरपे डेविड को भी यहाँ पर फिनिशर के तौर पर खिला भी सकते हैं दोस्तों। ये तो इम्पैक्ट प्लेयर भी यहाँ भी हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दिल्ली कैपिटल की प्लेइंग इलेवन की। दिल्ली कैपिटल की प्लेइंग इलेवन में जो बहुत सरल सी है कि डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ ओपनिंग करने आते हैं। अच्छी ओपनिंग की थी पिछले मैच में चेन्नई के खिलाफ और वो जीतने में भी सफल रहे थे। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर कि वैसी कोई साझेदारी नजर नहीं आती है। उनके बाद मिचेल मार्श आते हैं। मिचेल मार्श स्टार्टिंग के मैच में अच्छी शुरुआत देते हैं पर वो वाली बात अभी तक नहीं आई है। इस बार खुशी की बात है कि पंत कुछ रन उनके बैट से बना रहे हैं। पंत के बाद अभिषेक पोरल ने एक मैच में रन बनाया, उसके बाद सब कुछ खराब हो गया। तो बैटिंग के दृष्टिकोण से नजर डाले तो Delhi capital totally finish team नजर आ रही है दोस्तों। वैसी बैटिंग अभी तक उसकी नहीं जम पा रही जैसी होनी चाहिए जो टीम में नजर आती है। अक्षर पटेल को ऑलराउंडर के तौर पर न खिला तो रहे पर अक्षर पटेल पिछले सेशन में जो काम किया था वैसा अभी तक नहीं कर पा रहे। कुलदीप यादव वापसी नहीं कर पा रहे, हो सकता है इस बार मुकेश कुमार उनकी वापसी हो जाए। बात करें वही किशान शर्मा पहले मैच में चोटिल हो गए तो उसके बाद नहीं खेले और फिर खेले, पर वो वाली बात वानखेड़े वानखेड़े हाई स्कोरिंग टीम है तो क्या यहाँ पर बॉलरों का साथ क्या होगा वो तो देखने वाली बात है। वही चीज अगर बात करें वहां पर कुलदीप यादव अगर आते हैं तो कुछ इस टीम में जरूर स्ट्रेंथ के तौर पर कुछ देखा जा सकता है। वही बात क्या दिल्ली की अगर प्रॉपर टीम के हिसाब से तो कुछ भी खास नजर नहीं आता है, परंतु क्या वानखेड़े में मुंबई को वो जो लगातार रूटीन जो हार का सिलसिला है उसको बरकरार रखने में मददगार करेंगे। अब बात करें टॉस की प्रेडिक्शन की दोस्तों, तो टॉस के हिसाब से अगर देखा जाए तो टॉस मुंबई इंडियन यहाँ पर जीतने वाली है और टॉस जीतकर वो पहले फील्डिंग करेंगे। वही मैच की बात करें तो पूरे चांसेस है इस बार, क्योंकि सिर्फ एक मात्र कारण है सूर्या, और सूर्या के आने से टीम मजबूत होगी और ये मैच आसानी से मुंबई इंडियन जीत लेगी।